So guys, अगर आप है एक traveler, अगर आप है एक YouTuber, अगर आप है एक vlogger या अगर आपको पसंद है वीडियो shoots करना, तो यहाँ पर मैं लेकर आया हूँ एक बहुती amazing सी चीज जिसका नाम है Xiaomi Selfie Stick. अब यह जो Selfie Stick है, यह सिर्फी Stick ही नहीं, यह एक tripod भी है जो कि actually मैं पूरे Selfie Stick को भी एक remote से control किया जा सकता है. आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि यह Selfie Stick की price क्या है और यह company ने कब उतारा है और आप यह कहां से purchase कर सकते हैं. So guys, Xiaomi का यह product है और company ने इसे officially अपनी website पे launch कर दिया है और जो इसकी price है वो है एक हजार निन्यानवी रुपे है. अब आप इसे online भी purchase कर सकते हैं Xiaomi की official website से. अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं design की और specifications की details के अंदर. तो बने रहे हैं यह वीडियो के साथ आकरी तक मैं हो रावलार आप देखरोंगे टेक्निकलोब आप यूटूब चैनल को कर लिजे subscribe, like and share ताकि वीडियो की notification अपडेट सबसे पहले आपको मिलती रहें. So let's start! So guys, यह है आप लोग के सामने Xiaomi MI Selfie Strict Tripod with Bluetooth Remote launch in India at Rs. 1099. अब आप इसे MI की official website से भी खरी सकते हैं. अब बात कर लेते हैं यहाँ पर design के बारे में. तो guys, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, design काफी attractive है और मुझे तो काफी अच्छा लगा क्यूंकि यहाँ पर जो मुझे अच्छा feature लगा है, वो यहाँ पर यह लगा है कि यह selfie stick के साथ में आपको tripod भी मिलता है. सपोस कीजे, आप यहाँ पर कोई एक वीडियो बना रहे हैं और आपको table stand चीए, तो आप क्या करते हैं, या तो वो 100 दोसो वाला एक stand लाते हैं, या 300-400 रुपे में एक stand लाता है, या फिर आप अपने tripod के साथ भी adjust कर सकते हैं. यहाँ पर आपको 2-1 नहीं, 3-1 काम करने को मिल रहा है, साथ ही में यहाँ पर ही selfie stick के अंदर आपको remote control में मिल रहा है, अब यहाँ पर बात कर लेते हैं feature की guys, तो यहाँ पर इसकी जो price जैसे के बता चुका हूँ, एक हजार निन्यानु रुपे का है, और यह support करता है Bluetooth V3.0 यानि की अभी का यह Bluetooth जो वर्जन है वो जादा latest नहीं है, बट Bluetooth V3.0 आपको मिल रहा है, जो की support करता है Android को, और उससे जादा जो 4.3 के Android वर्जन से जो higher होगा उनको भी support करेगा, साथ ही में अगर आपके वास Apple के phone है, यानि की iOS के phone है, तो उसको भी यह support करता है, साथ ही मे Micro USB port मिलता है, जो की charging के लिए होता है, अगर आप यहाँ पे बीच में देख रहे हैं, जहाँ पे camera का style बना हुआ है, वहाँ पर यह वाला जो पार्ट है particular निकल जाता है, इसको आप charge कर सकते हैं, और easily वापस इससे लगा सकते हैं, और as a remote भी आप इससे use कर सकते हैं, साथ ही साथ ही में आप इसकी जो selfie stick की जो length है उसको बढ़ा सकते हैं, साथ ही में इसके अंदर आपको tripod का option मिलता है, जहां से आप नीचे से easily इसे open कर सकते हैं, और टेबल पे भी रख सकते हैं, साथ ही में guys अगर बात करी जाए जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आप traveler हैं, यह vlogger हैं, और अगर आपको videos बनाने होते हैं, mobile phone से, तो यह जादा heavy भी नहीं है, 155 gram का है, जो कि मेरे हिसाब से काफी easy रहेगा आपके हाथों के लिए, जादा आपके pressure नहीं आएगा, जादा weight नहीं पड़ेगा, साथ ही में non-slip grip है, जो कि काफी अच्छी तरीकी से finny के शा जादा अच्छा लगा, और सबसे ची बात यह है, जा तक मेरे सुना है कि एक बार recharge करने पे आप इस remote से 50,000 तक photographs को भी click कर सकते हैं, जो कि बहुती जादा amazing चीज है, साथी में guys यहाँ पर आप length को तो increase करी सकते हैं, साथी में यहाँ पर जो इसका increase करने का length का size आएगा, व और मेरे हिसाब से अगर आप कभी भी जैसे travel कर रहे हैं, shoot करना है, cinematic shots लेने, तो उसके लिए भी काफी अच्छा है, और सबसे best अच्छी बात यह लगी, अगर आप YouTuber हैं, और अगर आप एक देख देख रहे हैं, टेबल स्टैंड का देख रहे हैं, तो आप यह वाला tripod ले स जाएगा, जैसे भी इनका home delivery का system है, तो यह आपको वहाँ मिल जाएगा, तो black color का यह आता है, साथ ही मैं आपको यहाँ पर remote मिलता है, जिसको आप चार्ज कर सकते हैं, even आप इसके साथ इस remote को अलग से निकाल के सपोस कीजिए, मैं सामने बैठा हूँ, कैमरे को लेके, या से मेरा वीडियो शुरू हो जाएगा, रिकॉर्ड करना, और जैसे में इस बटन को दबा दूँगा, वो वहीं पे उसको stop कर देगा, या pause कर देगा, तो यह काफी amazing चीज लगी मुझे, कि जहां पर आपको selfie stick के साथ, ट्राइपोड को option मिल रहा है, और आप कभी भी कहीं प काफी अलग टाइप के ऐसे और मॉडल्स और भी है, अलग अलग ब्रैंड के, बट शाओमी काफी अलग टाइप की चीज़े निगालता रहता है, तो मुझे भी काफी अट्राक्टिल लगी तो मैंने सोचा कि आप लोग के लिए ये वीडियो और इंफोरमेशन आप लोग क कर दो